नमस्कार, आप देख रहे हैं KKR NEWS और आपके साथ मैं हूं आरती गहलोत। आइए शुरुआत करते हैं खबरों की। जबलपुर में एक के बाद एक कोरोना से संबंधित आवश्यक दवाओं और व्यवस्थाओं की कालाबाजारी के मामले सामने आ रही हैं। एक और जहां नकली रेमडेसिविर इंजेक्शन का मामला अभी ठंडा भी नहीं हुआ कि रविवार की शाम ऑक्सीजन सिलेंडर की कालाबाजारी करने वाले दो आरोपी गिरफ्तार हुए हैं। दोनों के पास से दो ऑक्सीजन सिलेंडर भी मिले हैं, जिन्हें वे एक मरीज के परिजन को 20-20 हजार रुपए में बेचने जा रहे थे। ओमती थाना पुलिस और क्राइम ब्रांच द्वारा की गई कार्रवाई में दोनों आरोपी संजय बारी और दुर्गेश राव जहां हिरासत में लिए गए हैं, वहीं उनके कब्जे से दोनों ऑक्सीजन सिलेंडर भी जब्त में लिए गए हैं। एसआई सतीश झारिया ने बताया कि दोनों आरोपी काफी दिनों से ऑक्सीजन सिलेंडर की ब्लैक मार्केटिंग कर रहे हैं। देर शाम क्राइम ब्रांच पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली कि दुर्गेश राव और संजय बारी ने एक मरीज के परिजन से ऑक्सीजन सिलेंडर ब्लैक में बेचने का सौदा किया है, जिसके बाद विक्टोरिया अस्पताल गेट के पास घेराबंदी की गई और जैसे ही दोनों युवक ऑटो में गैस सिलेंडर लेकर पहुंचे, उनकी घेराबंदी कर पकड़ लिया गया है। दोनों आरोपियों ने बताया कि इनके पहले 18 अप्रैल को उन्होंने एक मरीज के परिजन को ऑक्सीजन सिलेंडर बेचे थे। अहम भूमिका रही क्राइम ब्रांच के एएसआई अजय पांडे, प्रधान आरक्षक गोपाल विश्वकर्मा, आरक्षक महेंद्र पटेल, आरक्षक खुमान सिंह। जबलपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट।
हाँ, इसमें एंड्रूज जो है आवेदक है उसने बताया कि उसकी जो माँ अठारह अप्रैल को भर्ती हुई थी और उसको ऑक्सीजन की आवश्यकता थी, तो इसने जो है संजय बारी से बात किया। संजय बारी ने जो है बीस हज़ार रुपये में सिलेंडर देने की बात किया था उसको। जब इसकी माँ को ऑक्सीजन लगा तो उसकी माँ जो है कुछ समय बाद एक्सपायर कर गई। आज फिर इन लोगों को ऑक्सीजन सिलेंडर की आवश्यकता थी दो लोगों के लिए, तो इनने दो सिलेंडर मंगाए जिसकी कीमत उसने चालीस हज़ार रुपये लगाया था और आज ला कर के डिलीवर कर रहे थे। उसी समय जो है क्राइम ब्रांच की टीम और हमारी टीम ने जो है संयुक्त कार्रवाई करते हुए इनको पकड़ा है, इसके एफआईआर कर रहे हैं और दोनों सिलेंडर जब्त कर रहे हैं।
कहाँ से पकड़ा भैया इनको?
ये विक्टोरिया हॉस्पिटल के सामने से दो लोग हैं,
कितने लोग हैं? क्या क्या नाम है इनका?
संजय बारी और दुर्गेश राव।
ये कहाँ के निवासी हैं?
निवासी तो अभी पता नहीं उसके बारे में, और पूछताछ कर रहे हैं अभी।
हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।